नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शमी और आप देख रहे हैं HP STUDIES चैनल को। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं 170 क्वेश्चंस का MODEL QUESTION PAPER जो कि स्पेशली डिज़ाइन किया गया है HP SUB INSPECTOR exam के लिए। या फिर मैं बात करूं हमीरपुर बोर्ड के जो भी एग्ज़ाम्स होते हैं जिनमें 170 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, उन सभी एग्ज़ाम्स के लिए ये MODEL QUESTION PAPER काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अगर आप अपकमिंग किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, अंत तक देखिएगा, काफ़ी कुछ आपको सीखने को मिलेगा। क्योंकि इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एच पी जी के के questions, history, geography, polity, economy, science, current affairs, logic, हिंदी, English वगैरह वगैरह। बाकी जो भी आपके डाउट्स हों, क्वेरीज हों, क्वेश्चंस हों, यह मेरा व्हाट्सएप नंबर, आप मुझे यहाँ पे मैसेज कर सकते हैं। यहाँ पे आपको पीडीएफ फाइल्स वगैरह सब कुछ मिल जाएगा। आपको बता दूँ, HP STUDIES paid crash courses चल रहे हैं हिमाचल के सभी एग्जाम्स के लिए, तो अच्छे रिजल्ट्स के लिए आप इन्हें भी ज्वाइन कर सकते हैं बाकी स्टूडेंट्स की तरह। इसमें फीस काफ़ी कम रहती है, आपको अनलिमिटेड स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करवाया जाता है, टाइम टाइम पर आप सभी के मॉक टेस्ट भी लिए जाते हैं। तो अधिक जानकारी के लिए यहाँ पे व्हाट्सएप कर लें। दोस्तों, सबसे पहले हम एच पी जी के से शुरुआत करेंगे। 20 क्वेश्चंस होंगे, इन क्वेश्चंस के आंसर्स को हाईलाइट नहीं करूँगा, आप इन क्वेश्चंस को एज ए मॉक टेस्ट लगाइएगा, खुद को चेक करना कितने क्वेश्चंस आपको ऑलरेडी आते थे और कितने नहीं। पहला क्वेश्चन है इस वीडियो का, 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश की साक्षरता दर क्या है, यानी कि लिटरेसी रेट क्या है हिमाचल प्रदेश की अकॉर्डिंग टू 2011 सेंसस। सही आंसर है दोस्तों बयासी दशमलव आठ शून्य प्रतिशत, बी इज राइट आंसर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में वन्य जीव अभ्यारण्य की कुल संख्या है। तो कितनी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं हिमाचल प्रदेश में, आपको पता होना चाहिए। सही आंसर है दोस्तों इस क्वेश्चन का 32, यानी कि डी इज राइट आंसर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, हिमाचल प्रदेश में सबसे बड़ी प्राकृतिक झील है। हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी नेचुरल लेक कौन सी है दोस्तों, आपको पता भी होगा क्योंकि काफ़ी सिंपल सा आंसर है, रेणुका लेक, जो कि सिरमौर जिले में है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति निवास का निर्माण, जिसे वाइसरीगल लॉज भी कहा जाता है, बरस में पूरा हुआ था। तो ये दोस्तों शिमला में है और इसकी कंप्लीशन हुई थी कंस्ट्रक्शन की 1888 ईस्वी में। बी इज राइट आंसर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वर्ष शिमला को ब्रिटिश भारत की ग्रीष्मकालीन राजधानी घोषित किया गया था? तो सही आंसर है दोस्तों इस क्वेश्चन का अठारह ईस्वी में। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय किस वाइसरॉय ने कालका शिमला रेलवे लाइन का उद्घाटन किया था? दोस्तों, जिस वाइसरॉय ने बंगाल का विभाजन करवाया था उसी ने ही 1903 ईस्वी में कालका शिमला रेलवे लाइन का उद्घाटन करवाया था, यानी कि Lord Curzon. C is right answer. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वर्ष भारतीय उन्नत शिक्षा संस्थान की स्थापना हुई थी, यानी कि Indian Institute of Advanced Study. तो इसकी स्थापना बार बार पूछी जाती है सभी एग्जाम्स में। तो ये हैं ऑप्शंस आप सभी के सामने और सही आंसर है दोस्तों इस क्वेश्चन का उन्नीस सौ पैंसठ, यानी कि डी इज़ राइट आंसर. चाहे तो आप इन क्वेश्चंस को कहीं पे लिख भी सकते हैं, हालांकि वीडियो के लास्ट में आपको बता दूंगा इस वीडियो की पीडीएफ फाइल आपको कहाँ मिलेगी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले में मुलगुन घाटी है? काफ़ी स्टूडेंट्स पजल होते हैं इस क्वेश्चन में, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स आंसर करते हैं किन्नौर, जो कि गलत है। दोस्तों मुलगुन घाटी लाहौल स्पीति में है, बी इज़ राइट आंसर. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, पुराने समय में कुल्लू की राजधानी कहाँ थी? दोस्तों ये डिपेंड करता है ऑप्शंस के ऊपर। अगर आपको ऑप्शंस में जगत सुख मिलेगा इसको टिक कीजिए, नागर मिलेगा उसे टिक कीजिए, दोनों मिलेंगे तो आपको नागर टिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वर्ष ओलंपिक गेम्स में भारतीय हॉकी टीम ने चरणजीत सिंह की कप्तानी में स्वर्ण पदक जीता था? चरणजीत सिंह की बात करूं तो ये हिमाचल प्रदेश से संबंधित हैं, इसलिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो इंडियन हॉकी टीम को ओलंपिक्स गेम्स में जो स्वर्ण पदक मिला था ये कब मिला था? उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में। सी इज़ राइट आंसर. दोस्तों क्या आप कमेंट करके बता सकते हैं उन्नीस सौ चौंसठ के जो ओलंपिक्स गेम्स हुई थी किस देश में हुई थी? उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, चंबा में लक्ष्मी नारायण मंदिर किसने बनाया था? सही आंसर है दोस्तों इस क्वेश्चन का डी, यानी कि साहिल बर्मन। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, गोरखा और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच किस संधि पर हस्ताक्षर किए गए जिसके परिणाम स्वरूप शिमला हिल राज्यों पर अंग्रेजों का आगमन हुआ? तो सही आंसर है दोस्तों इस क्वेश्चन का ट्रीटी ऑफ सगोली। इस संधि में जो सगोली की संधि थी इसमें गोरखाओं को हिमाचल प्रदेश से बाहर जाना पड़ा था और शिमला के जो भी पहाड़ी क्षेत्र थे उनके ऊपर आगमन हो गया था अंग्रेजों का। आप सभी के लिए मेरा क्वेश्चन ये है, ट्रीटी ऑफ सगोली किस वर्ष की गई थी? देखता हूँ कितने सही आंसर करते हैं आप इस क्वेश्चन का। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, टिहरा सुजानपुर को राजधानी शहर के रूप में किसने विकसित किया था?
सही आंसर है दोस्तों इस क्वेश्चन का Raja Sansar Chand. C is right answer. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, कांगड़ा क्षेत्र के घिरत हैं। घिरत कौन होते हैं दोस्तों? मुख्य रूप से कांगड़ा जिले में पाए जाते हैं। तो ये दोस्तों किसान होते हैं, यानी कि farmers. C is right answer. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, मंडी जिले में किस स्थान पर आयुर्वेद विभाग ने एक हर्बल उद्यान स्थापित किया है? यानी कि दोस्तों यहाँ पे हर्बल गार्डन एस्टेब्लिश किया गया है डिपार्टमेंट ऑफ आयुर्वेदा के द्वारा मंडी ज़िले में। तो सही आंसर है Joginder Nagar. D is right answer. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, मसरूर रोकट मंदिर किस जिले में स्थित है? सिंपल सा आंसर है दोस्तों Kangra. A is right answer. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय तिब्बती प्रशासन का मुख्यालय है, यानी कि सेंट्रल तिब्बतन एडमिनिस्ट्रेशन का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो यह है धर्मशाला में। A is right answer. Dharamshala को मिनी ल्हासा के नाम से भी जाना जाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, रोहतांग पास यानी कि रोहतांग दर्रा कुल्लू घाटी को डैश से जोड़ता है। दोस्तों रोहतांग दर्रा कुल्लू घाटी को किस घाटी से जोड़ता है? तो ये है लाहौल स्पीति घाटी। सी इज राइट आंसर. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वर्ष में ग्रेट हिमालयन राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना हुई थी? सबसे इंपॉर्टेंट राष्ट्रीय उद्यान है ये हिमाचल प्रदेश का। तो इसकी स्थापना हुई थी दोस्तों उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में। डी इज राइट आंसर. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, शीतकालीन ओलंपिक खेलों में ल्यूज में प्रतिस्पर्धा करने वाले पहले भारतीय प्रतिनिधि कौन हैं? तो ये हिमाचल प्रदेश से संबंधित हैं और इनका नाम है दोस्तों Shiva Keshavan. B is right answer. अब हम रीजनिंग के 20 क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, तो आप वीडियो को पॉज करके इन्हें सोल्व करने की कोशिश करना। दोस्तों पहला क्वेश्चन है, दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द वर्ण संख्या का चयन करें। तो डंकीज क्या करते हैं, ब्रेज करते हैं, मंकी क्या करते हैं। अगर मैं यहाँ पे ऑप्शंस की बात करूँ तो ये दिए गए हैं ऑप्शंस चार। तो आपको अब पता चल गया होगा कि बंदर क्या करते हैं, कटकटाते हैं, यानी कि chatters. A is right answer. इस तरीके से आपको ये मिलाने होते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द वर्ण संख्या का चयन करें। तो इनमें से ओड जो भी संख्या होगी उसको बाहर निकालना है। तो ध्यान दीजिए, इसमें जो स्क्वायर रूट हैं या फिर स्क्वायर या फिर क्यूब रूट, क्यूब्स, ऐसे क्वेश्चंस ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो ध्यान दीजिए 443 या फिर मैं बात करूं 821 की, 245 की, तो ये स्क्वायर हैं, लेकिन दोस्तों 633 नहीं है। तो बी इज़ राइट आंसर, ये ओड है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश यानी कि डिक्शनरी के अकॉर्डिंग आपको अरेंज करना है इन वर्ड्स को। तो ये भी क्वेश्चंस ज़्यादा पूछे जाते हैं हिमाचल के एग्जाम्स में। तो यहाँ पे पहला है डाइक, फिर है ड्विंडल, फिर है डवेल, उसके बाद दोस्तों डाई। तो आप यहाँ पे देख रहे होंगे या तो दोस्तों ड्विंडल आएगा पहले या डवेल। तो यहाँ पे आई दिया गया है और यहाँ पे ई दिया गया है। ई की संख्या होती है पाँच, आई की नौ। तो ऑब्वियसली ये सबसे पहले आएगा, फिर उसके बाद ये आएगा, उसके बाद दोस्तों डाई और डाइक, इनके बीच में हमें देखना है। तो यहाँ पे ई दिया गया है, ई की संख्या होती है पाँच, तो ये आएगा तीसरे नंबर पर और डाइक आएगा चौथे नंबर पर। तो सही आंसर है दोस्तों इस क्वेश्चन का तीन दो चार एक। ये क्रम आपको अच्छे से देखना है। उसके बाद नेक्स्ट है, विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करना है जो इस श्रृंखला को पूरा करेगा। तो हमें श्रृंखला ये पूरी करनी है दोस्तों, तो फटाफट से देख लेते हैं इसमें कैसे ये सोल्व होगा। डी होता है फोर, एच होता है एट, एल होता है ट्वेल्व। उसके बाद P is equal to sixteen, T is equal to twenty, X is equal to twenty four, B is equal to two, F is equal to six, J is equal to ten. तो इसमें आप देख रहे हैं चार चार का गैप आ रहा है। तो कैसे हम इसको सोल्व करेंगे दोस्तों? सही आंसर है दोस्तों इस क्वेश्चन का बी, यानी कि एन यानी कि fourteen, R is equal to eighteen, अभी is equal to twenty two. तो बस आपको ऐसे ही ये सोल्व करने हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, दी गई श्रृंखला में गलत पद ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे दोस्तों हम देख रहे हैं इस तरीके से ये सीरीज़ है, हम इसको ऐसे फाइंड आउट करेंगे। अट्ठाईस में तीन जमा करेंगे इकतीस आएगा, इकतीस में तीन जमा करेंगे चौंतीस आएगा, तैंतीस में तीन जमा करेंगे छत्तीस, छत्तीस में तीन जमा करेंगे उनचालीस आएगा। लेकिन यहाँ पे उनतीस दिया गया है तो ये गलत है। तो यहाँ पे उनतीस डी ऑप्शन में है, डी इज़ राइट आंसर.
उसके बाद ये दोस्तों कैलेंडर से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं। सत्या का जन्मदिन 15 अगस्त और मीना का जन्मदिन 25 जून को आता है। यदि मीना का जन्मदिन बुधवार को था तो उसी वर्ष सत्या का जन्मदिन किस दिन था? तो आप इसको सोल्व कर लेना। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आएगी तो मैं आपको सोल्व करके बता दूंगा, व्हाट्सएप पर मैसेज कर देना। फ्राइडे इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, यहाँ पे एक वर्ड दिया रहता है, फॉर एग्जांपल एम्पलीफिकेशन यहाँ पे वर्ड दिया गया है। अब बोला जाता है दिए गए शब्दों से उस शब्द का चयन करें जिसे दिए गए शब्द के अक्षरों का उपयोग करके गठित किया जा सकता है। तो एम्पलीफिकेशन से कौन सा इनमें से वर्ड बनाया जा सकता है, इन चार ऑप्शंस की बात करूं तो सही आंसर है दोस्तों मानिया। एम्पलीफिकेशन से ये मानिया शब्द बनाया जा सकता है, आप सोल्व करके देखिएगा। उसके बाद दोस्तों ब्लैक स्मिथ संबंधित है, इससे चिल्ड्रन किससे संबंधित होगा, चार ऑप्शंस हैं। तो आपको मैं बता दूं इसमें क्या किया गया है। बी की वैल्यू होती है टू, सी की वैल्यू होती है थ्री यानी कि प्लस वन, एल की वैल्यू होती है ट्वेल्व और एन की वैल्यू होती है चौदह। तो इसमें प्लस टू किया गया है, अगले में प्लस वन, उसमें नेक्स्ट जो है प्लस टू। बस ऐसे ही फाइंड आउट करना है आपको चिल्ड्रन भी। तो सही आंसर है दोस्तों इस क्वेश्चन का D J J N E T F P, यानी कि चिल्ड्रन को जब हम plus one plus two plus one plus two करेंगे तो ये आंसर आएगा। उसके बाद नेक्स्ट है, अगर फ्रेंड को ऐसे लिखा जाता है तो रिवील को कैसे लिखा जाएगा। एफ की वैल्यू कितनी होती है, सिक्स होती है, एच की वैल्यू एट होती है यानी कि प्लस टू हो रहा है, आर की वैल्यू होती है अठारह और टी की वैल्यू होती है ट्वेंटी, तो इसमें भी प्लस टू हो रहा है। तो रिवील को कैसे हम करेंगे, अब हमें पैटर्न तो समझ आ गया है। तो आर की वैल्यू होती है कितनी, अट्ठारह, तो यानी कि टी आएगा। ई की वैल्यू होती है पाँच, तो सेवन टी जी। तो इसमें हम देखेंगे टी जी कहाँ कहाँ आ रहा है, तो तीन ऑप्शंस में आ रहा है, ये ऑलरेडी रिमूव हो जाएगा। आगे हम इसको सोल्व करेंगे तो सही आंसर निकल के सामने आ जाएगा ये डी। उसके बाद नेक्स्ट है, आपको निम्नलिखित कथनों को सत्य मानना है, भले ही वे सर्वज्ञात तथ्यों से भिन्न प्रतीत होते हों, और निर्धारित कीजिए कि दिए गए निष्कर्षों में से कौन सा निष्कर्ष दिए गए कथनों से निकाला जा सकता है। तो यहाँ पे दोस्तों स्टेटमेंट्स दी रहती हैं और हमें देखना है कि कौन सी स्टेटमेंट सही हो सकती है। तो पहली है, गरीबी सामाजिक व्यवस्था का एक प्रकार है। दूसरा है, गरीबी सामाजिक व्यवस्था से संबंधित है। दोस्तों, ना तो गरीबी सामाजिक व्यवस्था का प्रकार है, ना तो गरीबी सामाजिक व्यवस्था से संबंधित है। तो इसमें कोई भी सही नहीं होगा। तो इन चार ऑप्शंस की बात करूं, सही आंसर कौन सा है? Neither assumption one nor two. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, दिए गए विकल्पों से संबंधित शब्दों, अक्षरों, संख्याओं का चयन करें। तो यहाँ पे हमें ये संख्या दी गई है, ए बी सी को रिमूव किया गया है, डी ई के आगे एफ आता है, एफ जी एच को रिमूव किया गया है, आई जी। उसके बाद दोस्तों आई जे एल एम, उसके बाद क्या कौन सी संख्या आएगी? तो उसके बाद दोस्तों संख्या आएगी, क्योंकि के इससे रिमूव किया गया है यहाँ से, तो सही आंसर है इस क्वेश्चन का एन ओ क्यू आर, क्योंकि इसमें से आप देख रहे हैं पी को रिमूव कर दिया गया है, तो ये सीरीज़ ऐसे कंप्लीट होगी। उसके बाद नेक्स्ट, दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द वर्ण संख्या युग्म का चयन कीजिए। तो पहला है स्विमिंग, फिर है सेलिंग, फिर है डाइविंग। ये तीनों दोस्तों किससे संबंधित हैं? पानी से। लेकिन आप लास्ट वाले को देखिए, इसमें है ड्राइविंग, तो पानी में ड्राइविंग नहीं की जाती, तो ये ओड है, यानी कि डी इज़ राइट आंसर. उसके बाद नेक्स्ट है, दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द वर्ण संख्या का चयन कीजिए। यहाँ पे भी हमें विषम छांटना है, तो सही आंसर है दोस्तों इस क्वेश्चन का डी। तो डी को फटाफट से देख लेते हैं क्या है। अभी अभी कितना होता है? 22। डी कितना होता है दोस्तों? 4। जेड कितना होता है? 26। सी कितना होता है? 3। अब हम ए को देखते हैं, 18, 7, 20, उसके बाद कितना है? 6। 18 में जोड़ेंगे 2, 20 बनेगा। 7 में से 1 घटाएंगे 6 बनेगा। लेकिन दोस्तों इसमें बिल्कुल भिन्न है, 22 में 4 जोड़ेंगे 26 बन रहा है, तो बस यही ओड है, डी इज राइट आंसर. उसके बाद नेक्स्ट, दिए गए वैकल्पिक शब्दों से उस शब्द का चयन करें जिसे दिए गए शब्द के अक्षरों का उपयोग करके गठित नहीं। दोस्तों इस चीज़ को बड़े ध्यान से देखिएगा, किसी में ये नहीं होता है, किसी में नहीं, तो यहीं से क्वेश्चंस गलत होते हैं, किया जा सकता है।
यहाँ पे दोस्तों शब्द दिया गया है यूनिवर्सलाइजेशन, तो इसमें से कौन सा शब्द हम नहीं बना सकते इन चार ऑप्शंस से? तो यहाँ पे आप देखेंगे सी तो इस शब्द में दिया ही नहीं गया है, तो कर्टेन यहाँ से कहाँ बनेगा? तो बी इज़ राइट आंसर इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। उसके बाद नेक्स्ट है, आपको निम्नलिखित कथनों को सत्य मानना है भले ही वे सर्वज्ञात हों। तो मेरा बोलने का मतलब ये है कि यहाँ पे एजम्पशंस दी गई होती हैं दो, आपको ये माननी होती हैं, एक होती है स्टेटमेंट और एक होता है कंक्लूज़न। तो ये है, अगर वह कड़ी मेहनत करता है तो वह जीवन में सफल होगा, वह मेहनती है। तो इसमें से कौन सा सही होगा दोस्तों? आइए फटाफट से आंसर की तरफ देखते हैं। दूसरा जो है दोस्तों यही अनुसरण करता है। तो दूसरा कौन सा है? ये मेहनत खाली नहीं जाती। तो इसमें हमें समझ आ रहा है जो भी मेहनत करेगा वो कामयाब होगा ही होगा। अगर आप सब इंस्पेक्टर एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो या फिर किसी भी एग्ज़ाम की, अगर आप मेहनत कर रहे हैं तो एक साल नहीं, दो साल, दो साल नहीं, ती, तीन साल आपका एग्ज़ाम निकलेगा ही। अदरवाइज़ आप मेहनत करना छोड़ दोगे तो कभी भी नहीं निकलेगा। तो वीडियो को ज़रूर लास्ट तक देखिएगा, आपको अच्छे से मेहनत करवा रहा हूँ। दोस्तों फ्रेंड को इस तरीके से लिखा जाएगा, तो रिवील को कैसे लिखा जाएगा, मैंने ये क्वेश्चन आपको थोड़ी देर पहले भी करवाया। तो इसका सही आंसर है T G X G C N. इसको सोल्व करके देखिएगा आप। उसके बाद नेक्स्ट है फुट मैन से संबंधित है हुफ। दोस्तों हुफ क्या होता है? हिंदी में से खुर कहा जाता है। तो ये मुख्य रूप से घोड़ों के होते हैं जो खुर होते हैं। तो सही आंसर है horse, C is right answer. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द वर्ण संख्या का चयन करें। इनमें से विषम कौन सा है? तो फटाफट से देखिए, मार्च महीना जो होता है उसमें इकतीस दिन होते हैं, मई में कितने दिन होते हैं? ये भी दोस्तों इकतीस होते हैं। जून में कितने होते हैं? दोस्तों जून में इकतीस नहीं होते और दिसंबर में इकतीस होते हैं। तो ये बिल्कुल ओड है, C is right answer. Next question, एक श्रृंखला दी गई है जिसमें एक टर्म अज्ञात है। दिए गए विकल्पों में से, यानी कि आपको मिसिंग टर्म यहाँ पे फाइंड आउट करनी है। तो यहाँ पे है W F V, T G D, Q H G. तो जब हम इन्हें सोल्व करेंगे दोस्तों तो सही आंसर आ जाएगा एन आई के। उसके बाद ये दोस्तों एज से रिलेटेड क्वेश्चन है, मैथमेटिक्स में भी ये क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं और रीजनिंग में भी। एक आदमी अपनी पत्नी से तीन वर्ष बड़ा है और अपने बेटे से चार गुना बड़ा है। यदि बेटा तीन वर्ष बाद पंद्रह वर्ष का हो जाता है तो पत्नी की वर्तमान आयु कितनी है? इसको सोल्व करिएगा आप अच्छे से।
और इसका सही आंसर आपको बता रहा हूँ, कोई मुश्किल आएगी आपको तो आप कमेंट करके बताना या फिर व्हाट्सएप कर देना, मैं सोल्व कर दूंगा। 45 बरस इज़ राइट आंसर। polity के 20 क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट सेक्शन है ये भी। राज्यपाल के वेतन और भत्ते का शुल्क कहाँ से लिया जाता है? तो सही आंसर है दोस्तों इस क्वेश्चन का बी, यानी the consolidated fund of the state, राज्य का समेकित कोष। तो अब आपको पता चल गया होगा जो भी राज्यपाल होता है किसी भी राज्य का, उसकी सैलरी कहाँ से आती है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या कोई व्यक्ति एक से अधिक राज्यों के राज्यपाल के रूप में कार्य कर सकता है? तो दोस्तों ये तो आपको पता ही होगा, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के जो राज्यपाल होते हैं मुख्य रूप से दोनों के ही राज्यपाल होते हैं। तो सही आंसर है इस क्वेश्चन का हाँ, हो सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, न्यायपालिका को संविधान का संरक्षक कौन बनाता है? तो ये बनाता है दोस्तों न्यायिक समीक्षा, यानी कि judicial review, D is right answer. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के सुप्रीम कोर्ट में मुख्य न्यायाधीश समेत न्यायाधीशों की संख्या कितनी है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। अगर मैं बात करूं इस समय टोटल कितने जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट में, वो है दोस्तों 31, और एक होता है प्रमुख न्यायाधीश। और आप सभी के लिए मेरा क्वेश्चन ये है, जो इंडिया का सुप्रीम कोर्ट है उसके चीफ जस्टिस कौन है, उनका नाम आपको कमेंट करके बताना है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस आधार पर सुप्रीम कोर्ट के एक न्यायाधीश को महाभियोग किया जा सकता है? तो सही आंसर है दोस्तों इस क्वेश्चन का डी, यानी कि 2 और 3। दूसरा कौन सा है? प्रमाणित दुर्व्यवहार। अगर कोई भी जज ऐसा व्यवहार करता है उसके बाद न्यायाधीश के रूप में कार्य करने की क्षमता में, तो ये दोनों सही हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था में पंचायत क्या है? पंचायत है दोस्तों ग्राम पंचायत, जनपद पंचायत, जिला परिषद, तो यानी कि डी इज राइट आंसर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, पंचायत राज पर जीवी के राव समिति का गठन कब किया गया था? तो सीधा क्वेश्चन पूछा जाता है, जीवी के राव किससे संबंधित हैं? तो पंचायती राज आपको याद रखना है, ये जो कमेटी बनाई गई थी। लेकिन दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि पंचायती राज से संबंधित ये जो जीवी के राव समिति है, ये किस वर्ष गठित की गई थी? तो सही आंसर है दोस्तों इस क्वेश्चन का उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में। चाहे तो आप इसे नोट डाउन कर सकते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, वह व्यक्ति जिसे मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त किया जाता है वह डैश। तो सही आंसर है इस क्वेश्चन का बी, यानी कि राज्य विधायिका के किसी भी सदन का सदस्य होना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे राज्य मंत्रिपरिषद का प्रमुख माना जाता है? राज्य मंत्रिपरिषद का प्रमुख दोस्तों आपको पता ही होगा कौन होता है, जो भी मुख्यमंत्री होगा। और जो राष्ट्रीय मंत्रिपरिषद होता है उसका प्रमुख कौन होता है? उसका प्रमुख होता है दोस्तों प्रधानमंत्री। तो ये कॉमन सी बातें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, मंत्रिपरिषद का एक सदस्य अधिकतम अवधि तक राज्य विधायिका का सदस्य बने बिना पद पर रह सकता है। तो कितने दिनों तक वो अपने पद पर बना रह सकता है? छः महीनों तक। अगर छः महीनों के बाद भी वो किसी भी सदन को वो अटेंड नहीं करता है विधायिका के, तो उसे बाहर निकाल दिया जाएगा। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, संसद में सामान्य नीति के मामलों पर सरकार के मुख्य प्रवक्ता कौन होते हैं? तो ये होते हैं दोस्तों कौन? प्रधानमंत्री। बी इज राइट आंसर. दोस्तों अगर आपको लगे कोई भी क्वेश्चन मैं गलत डिस्कस कर रहा हूँ, जरूर कमेंट करके बताइएगा। सही नॉलेज जो है लोगों तक पहुँचना चाहिए, यही मेरा उद्देश्य है, मैं किसी को मिसगाइड नहीं करना चाहता। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यपाल द्वारा निम्नलिखित में से किस वित्तीय शक्ति का आनंद नहीं लिया जा सकता? तो राज्यपाल क्या नहीं कर सकता? सही आंसर है दोस्तों इस क्वेश्चन का डी, यानी कि राष्ट्रपति के शासन के दौरान राज्य लोक सेवक के वेतन और भत्ते को कम करने का आदेश दे सकता है। तो ऐसा नहीं कर सकता दोस्तों राज्यपाल। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित आपातकालीन श्रेणियों में से कौन सा अभी तक घोषित नहीं किया गया है? तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है बार बार, और इंडिया एकमात्र ऐसा देश है काफ़ी देशों की तुलना में जिसमें कौन सी इमरजेंसी नहीं लगाई गई है अभी तक? फाइनेंशियल इमरजेंसी। तो दोस्तों आप सभी के लिए मेरा क्वेश्चन ये है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वित्तीय आपातकाल की वर्णन देखने को मिलता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, शिक्षा जो शुरू में एक राज्य विषय थी, समवर्ती सूची में किस संशोधन द्वारा स्थानांतरित की गई थी? अब आप देखेंगे कि ये कंकरेंट लिस्ट में है, ये जो एजुकेशन है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के, तो ये किस संशोधन में की गई थी? दोस्तों ये संशोधन था बयालीसवां संशोधन, और ये जो बयालीसवां संशोधन है इसे mini constitution of Indian constitution कहा जाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में कितने मौलिक अधिकारों का उल्लेख है? कितने फंडामेंटल राइट्स हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में? ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। तो ये हैं दोस्तों छः। फंडामेंटल ड्यूटीज़ भी अच्छे से पढ़ के जाइएगा, यहाँ से भी क्वेश्चंस जरूर पूछे जाते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी यानी कि एनसीपी की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की स्थापना हुई थी दोस्तों 1999 में। बी इज राइट आंसर. निम्नलिखित में से कौन सा राज्य नीति के निर्देशक सिद्धांतों में शामिल नहीं है? तो सही आंसर है दोस्तों इस क्वेश्चन का सूचना का अधिकार यानी कि राइट टू इंफॉर्मेशन। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोवारंटो शब्द का शाब्दिक अर्थ है। दोस्तों जो भी रीट्स वगैरह हैं उन्हें अच्छे से पढ़िएगा, यहाँ से क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा पूछे जाते हैं। कोवारंटो का शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है? सही आंसर है दोस्तों इस क्वेश्चन का किस प्राधिकरण या वारंट के द्वारा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन भारत में राज्य के कार्यकारी प्रमुख हैं? राज्य की बात आएगी दोस्तों तो यहाँ पे प्रेसिडेंट की बात आएगी यानी कि राष्ट्रपति। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के संविधान का भाग चार निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो ये भी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम्स के नज़रिए से। राज्य नीति के निर्देशक सिद्धांत इससे संबंधित है कौन सा? भारतीय संविधान का चौथा भाग। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, economy के दस क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे अब। द्विपक्षीय एकाधिकार स्थिति है, बायलेटरल मोनोपोली सिचुएशन इज. तो ये दोस्तों क्या है? जब केवल एक खरीदार और एक उत्पाद के एक विक्रेता हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी देश में आय का पुनर्वितरण किसके द्वारा लाया जा सकता है? Redistribution of income in a country can be brought about through, तो किसके द्वारा? सही आंसर है दोस्तों प्रगतिशील व्यय के साथ प्रगतिशील कराधान द्वारा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, कराधान की उस प्रणाली को क्या कहेंगे जिसके तहत गरीब वर्गों को अमीर वर्गों की तुलना में उच्च दरों पर कर लगाया जाता है? तो सही आंसर है दोस्तों इस क्वेश्चन का ह्रासमान कर, यानी कि रिग्रेसिव टैक्स। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी कर प्रणाली भारत में आर्थिक असमानताओं को कम करने में मदद करेगी? सही आंसर है दोस्तों इस क्वेश्चन का वर्धमान कर, यानी कि प्रोग्रेसिव टैक्स। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की एक विशेषता है? सही आंसर है दोस्तों इस क्वेश्चन का मिनिमम गवर्नमेंट इंटरवेंशन, यानी कि न्यूनतम सरकारी हस्तक्षेप। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी विदेशी संदर्भ मुद्रा के सापेक्ष मुद्रा के मूल्य को कम करना डैश कहलाता है। तो इसको क्या कहा जाता है दोस्तों? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। अवमूल्यन, डीवैल्यूएशन, और इंडिया में लास्ट बार डीवैल्यूएशन की गई थी उन्नीस सौ इक्यानवे में। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह वस्तुएं जिसकी विशेष प्रकृति और स्थिति प्रतीक के रूप में अपील के कारण व्यक्ति उनकी कीमत बढ़ने के बाद उसका इस्तेमाल अधिक करते हैं, वह डैश कहलाती है। तो उसको क्या कहा जाता है दोस्तों? सही आंसर है बेबलेन वस्तु। इसको भी अच्छे से देखिए। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपूर्ति वक्र के साथ गति को डैश के रूप में जाना जाता है। Movement along the supply curve is known as आपूर्ति का विस्तार और संकुचन, expansion and contraction of supply. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, वितरण का सिद्धांत निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? The theory of distribution related to which of the following. ये दोस्तों संबंधित है आय और धन के वितरण के समानता, यानी कि equality in the distribution of the income and wealth. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों ये economy का। संयुक्त क्षेत्र की अवधारणा का अर्थ है डैश और के बीच सहयोग। सही आंसर है दोस्तों इस क्वेश्चन का सार्वजनिक क्षेत्र और निजी क्षेत्र उद्योग। उसके बाद history के 20 क्वेश्चंस अब हम डिस्कस करेंगे। कालानुक्रमिक क्रम में निम्नलिखित को व्यवस्थित करें। तो यहाँ पे दिया गया है तुगलक्स, लोदीस, सैयद, इलवरी तुर्क्स, खिलजी। तो सबसे पहले कौन से आए, उसके बाद कौन से आए? दोस्तों सबसे पहले कौन आए? इलवरी तुर्क्स। उसके बाद कौन आए? खिलजी आए। फिर कौन आए? उसके बाद आए तुगलक। फिर उसके बाद कौन आए? सैयद। और सबसे लास्ट में इन ऑप्शंस की बात करूं लोदी। और लोदियों का पतन किया था मुगलों ने, तो ये आपको पता होना चाहिए। उसके बाद next question, the servants of India society के संस्थापक कौन थे? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है दोस्तों जी के गोखले। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, महात्मा गांधी किसके लेखन से प्रभावित थे? तो आपको याद रखना है Leo Tolstoy, D is right answer. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, अशोक को बौद्ध धर्म अपनाने के लिए किस भिक्षु ने प्रभावित किया था? तो इस भिक्षु का नाम है उपगुप्ता। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, लोधी वंश की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो सही आंसर है दोस्तों बहलोल लोधी। हर्षवर्धन को किसने हराया था? तो हर्षवर्धन को हराया था पुलकेशिन द्वितीय ने। निम्नलिखित में से कौन एक अनपढ़ था? तो अकबर जो है दोस्तों, महान सम्राट अकबर, ये एक अनपढ़ शासक था। C is right answer. Doctrine of lapse दोस्तों ये भी इंपॉर्टेंट है, का संबंध किस गवर्नर जनरल से है? हड़प नीति। तो सही आंसर है दोस्तों इस क्वेश्चन का बी, यानी कि लॉर्ड डलहौजी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजे गए यूनानी राजदूत थे, तो इनका नाम क्या था दोस्तों? इनका नाम था मेगास्थनीज। इन्हें भेजा था सेल्यूकस निकेटर ने। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, यूरोपीय शक्तियों की पहचान करें जिसने शिवाजी ने तोप और गोला बारूद प्राप्त किया था। तो किससे शिवाजी ने गोला बारूद और तोपें प्राप्त की थीं? ये थे पुर्तगाली, जिनका संबंध गोवा से रहा है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, वेदों की तरफ वापिस कथन किसके द्वारा दिया गया था? तो ये कथन है दोस्तों किसका?
Swami Dayanand Saraswati. B is right answer. दोस्तों, क्या आप कमेंट करके बता सकते हैं स्वामी दयानंद सरस्वती ने किसकी स्थापना करी थी? उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस ब्रिटिश व्यक्ति ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को राष्ट्रीय विद्रोह के रूप में स्वीकार किया था? तो इनका नाम है दोस्तों डिजराइली। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे भारत की झींगा राजधानी कहा जाता है? तो ये है दोस्तों नेल्लोर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, उस जगह का उल्लेख करें जहां बुद्ध ने आत्मज्ञान प्राप्त किया था। यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये जगह है बोध गया, और सबसे पहला उपदेश कहाँ पे दिया था गौतम बुद्ध ने? सारनाथ में। तो पजल नहीं होना है आपको। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, शिवाजी का राज्याभिषेक हुआ था, तो कब किया गया था शिवाजी का राज्याभिषेक? यह किया गया था दोस्तों सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में। मराठा साम्राज्य की जब भी बात आएगी शिवाजी के बारे में अच्छे से पढ़िएगा, यहाँ से काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में द्विशासन की प्रणाली शुरू की गई थी, तो ये कब शुरू हुई थी दोस्तों? ये शुरू हुई थी उन्नीस सौ उन्नीस में। इसको अच्छे से देखिए। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, यंग इंडिया और हरिजन के संपादक थे, तो इसको खुद लिखा था महात्मा गांधी जी ने। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, सी इज राइट आंसर. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया था? तो एकमात्र व्यक्ति कौन है ये भारतीय? बी आर अंबेडकर, जिन्हें संविधान का पिता कहा जाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, शिलालेखों में किस राजा को देवान पिया पियदस्सी यानी कि देवताओं का प्रिय कहा जाता है? तो सही आंसर है दोस्तों Ashoka, A is right answer. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, उस मराठा संत का नाम बताइए जो शिवाजी का समकालीन था। शिवाजी से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इनका नाम है दोस्तों Sant Tukaram, B is right answer. अब हम साइंस के बीस क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। पहला क्वेश्चन है साइंस का, क्या होगा यदि अग्नाशय विकृत है? सही आंसर है दोस्तों इंसुलिन और ग्लूकागन गठित नहीं होंगे। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रसव के दौरान कौन सा पश्च पीयूष हार्मोन निर्मुक्त होता है? सही आंसर है इस क्वेश्चन का ऑक्सीटोसिन। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, इंसुलिन हार्मोन है।
सही आंसर है दोस्तों पेप्टाइड। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सी धातु इंसुलिन में उपस्थित है? तो यह है दोस्तों जिंक। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, डायलिजर का उपयोग डैश के कार्य में किया जाता है। तो ये लीवर के कार्य में उपयोग किया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव गुर्दा में पथरी के बनने के लिए निम्नलिखित में से क्या जिम्मेदार है? तो ये किसके कारण होती है पथरी? ये होती है दोस्तों कैल्शियम ऑक्सलेट के कारण। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, एक मशरूम क्या है? दोस्तों मशरूम आप देखते ही होंगे, वो क्या चीज़ होती है? वो होती है कवक यानी कि fungi. A is right answer. हड्डियों और दांतों के निर्माण के लिए निम्नलिखित में से क्या आवश्यक है? तो सही आंसर है दोस्तों कैल्शियम और फास्फोरस। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। दिल की धड़कन किसके द्वारा उत्पन्न एक विद्युतीय धारा के कारण होती है? तो सही आंसर है दोस्तों ब्रेन। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा सही मिलान नहीं किया गया है? तो इन मिलानों की बात करूं, ये जो दोस्तों आप देख रहे हैं शाकाहारी माध्यमिक उपभोक्ता, तो ये बिल्कुल गलत है। शाकाहारी कौन से होते हैं? प्राथमिक उपभोक्ता। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, उष्णकटिबंधीय स्तर एक में शामिल हैं। कौन है दोस्तों इसमें शामिल? हरे पौधे। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, मछलियां जमी हुई झील के नीचे जीवित रहती हैं क्योंकि दोस्तों जो भी झीलें होती हैं जो जमी हुई होती हैं उनकी सतह पर पानी नहीं जमा होता है, यानी कि सी इज राइट आंसर, तल के निकट पानी जमता नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, मछलियां पानी से बाहर निकलने के बाद मर जाती हैं क्योंकि सही आंसर है इस क्वेश्चन का बेसांस नहीं ले सकती, क्योंकि दोस्तों मछलियां पानी में ही अपने गिलफड़ों के द्वारा सांस लेती हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, सेब के लाल रंग का कारण क्या है? तो सही आंसर है दोस्तों एंथोसाइनिन। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, टमाटर में लाल रंग डैश के कारण होता है। अब इस चीज़ को बड़े ध्यान से देखिएगा क्योंकि सेब भी लाल है और टमाटर भी लाल है, लेकिन दोनों चीज़ें डिफरेंट हैं। तो इसमें कैरोटीनोइड होता है टमाटर में और सेब में अलग चीज़ होती है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, कुनैन पेड़ से उत्पन्न होने वाली उस दवा का नाम बताइए जो मलेरिया का इलाज करने के लिए उपयोग की जाती है। तो इसका नाम है दोस्तों quinine, C is right answer. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस तत्व सबसे कम पिघलने बिंदु है? Which of the following elements has the lowest melting point? तो ये दोस्तों क्रिप्टॉन का है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस यौगिकों में से सबसे मजबूत हाइड्रोजन बंध है, यानी कि हाइड्रोजन बॉन्ड किसका स्ट्रॉन्ग है इन कंपाउंड्स में? पहला है H L, H C L, H F, H B R. तो सही आंसर है दोस्तों एच एफ, आपको ये याद रखना है। उसके बाद next question, ozone hole is caused by chemicals like, ozone छिद्र डैश जैसे रसायनों के कारण होता है। तो ये तो काफ़ी सिंपल सा आंसर है दोस्तों, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। उसके बाद next question, C H three O H में ओ एच बॉन्ड डैश है, तो ये क्या है दोस्तों? पोलर कोवलेंट, यानी कि ध्रुवीय सहसंयोजक। उसके बाद अब हम current affairs के 20 क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, तो ऐसे ही क्वेश्चंस आपको इस एग्जाम में देखने को मिलेंगे। पहला क्वेश्चन है current affairs का, किस राज्य सरकार ने घोषणा की है कि वह कई मौजूदा विभागों को मिलाकर एक आध्यात्मिक विभाग बनाने जा रही है? तो सही आंसर है दोस्तों Madhya Pradesh, B is right answer. उसके बाद next question, M S M E मंत्रालय ने सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यमों के लिए एक स्थायी पारिस्थितिकी तंत्र बनाने के लिए एक निर्यात संवर्धन सेल की स्थापना की है। सेल का अध्यक्ष कौन होगा? तो इस सेल के अध्यक्ष होंगे दोस्तों Arun Kumar Panda, B is right answer. Bharat के प्रतियोगिता आयोग सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who was appointed as secretary of Competition Commission of India? तो इनका नाम है दोस्तों पी के सिंह। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में कार्यभार किसने संभाला है? तो ये है दोस्तों विनोद के यादव। इन फ्यूचर ये चेंज भी हो सकते हैं क्योंकि current affairs के साथ आपको जुड़े रहना है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण, that is National Legal Services Authority के कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में किसे नामित किया गया है? तो उनका नाम है दोस्तों ए के सिकरी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रसिद्ध व्यक्तित्व कादर खान का निधन हो गया, वह किस पेशे से थे? तो वो दोस्तों एक्टर थे, ए इज़ राइट आंसर. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, 25 राज्यों में सौभाग्य योजना के तहत 100% मकान विद्युतीकरण कौन से नहीं है? तो कौन से राज्य में पूरी तरह विद्युतीकरण सेंट परसेंट नहीं हुआ है? तो ये हैं दोस्तों चार राज्यों, असम, राजस्थान, मेघालय, छत्तीसगढ़, यानी कि ऑल ऑफ these. बाकी जितने भी हैं वो इलेक्ट्रीफाइड हो चुके हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्राज़ील के राष्ट्रीय कांग्रेस भवन में एक समारोह में ब्राज़ील के राष्ट्रपति के रूप में किसने शपथ ली? तो दोस्तों इनका नाम है Jair Bolsonaro, B is right answer. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने किसानों के लिए कल्याणकारी पहल की घोषणा की जो कृषि कृषक बंधु योजना का हिस्सा है? कृषि कृषक बंधु योजना किस राज्य से संबंधित है? तो यह दोस्तों वेस्ट बंगाल यानी कि पश्चिम बंगाल। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, सरकार ने हेमंत भार्गव को निम्नलिखित में से किस संगठन का अंतरिम अध्यक्ष नियुक्त किया गया? तो सही आंसर है इस क्वेश्चन का एल आई सी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, न्यायमूर्ति टी वी एन राधाकृष्णन ने किस राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली? तो सही आंसर है दोस्तों आंध्र प्रदेश। और आंध्र प्रदेश में रिसेंटली हाई कोर्ट बनाया गया, क्योंकि इसका पहले हैदराबाद हाई कोर्ट हुआ करता था जो कि अब तेलंगाना का है, तो इसलिए यहाँ के नए उच्च न्यायाधीश बने। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, पीएम मोदी जालंधर में 106वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस शिखर सम्मेलन का उद्घाटन करेंगे, यानी कि कर चुके हैं ये। शिखर सम्मेलन का विषय क्या है? तो इसका विषय क्या था दोस्तों? Future India science and technology. तो ये विषय आपको अच्छे से याद रखना है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व ब्रेल दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? विश्व ब्रेल दिवस हर साल 4 जनवरी को मनाया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, संसद ने राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद संशोधन विधेयक 2018 पारित किया। विधेयक डैश में संशोधन करेगा, तो ये किसमें संशोधन करेगा, किस अधिनियम में? तो सही आंसर है दोस्तों National Council for Teacher Education Act 1993। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, उस भारतीय का नाम बताइए जो अंटार्कटिका की सबसे ऊंची चोटी पर चढ़ने वाली दुनिया की पहली महिला बनी है। तो उनका नाम है दोस्तों Arunima Sinha, is right answer. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, दस दिवसीय भारतीय पनोरमा फिल्म महोत्सव की मेजबानी किस शहर ने की? तो ये मेजबानी की नई दिल्ली ने। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली के प्रगति मैदान में सत्ताईसवें विश्व पुस्तक मेले का उद्घाटन किसने किया? इसका उद्घाटन किया प्रकाश जावड़ेकर ने, जो कि एचआरडी मिनिस्टर थे 2014 से 19 के लिए मोदी सरकार के। दोस्तों आप सभी को कमेंट करके आप बताना है इस बार एचआरडी मिनिस्टर कौन बनाए गए हैं मोदी सरकार कैबिनेट में। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य ने एशिया प्रतिस्पर्धात्मक संस्थान सिंगापुर के 2018 व्यापार आसानी सूचकांक एबीसी रैंकिंग में भारत के 21 राज्यों की अर्थव्यवस्थाओं के सर्वेक्षण में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? तो यह है राज्य है दोस्तों आंध्र प्रदेश। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित देशों में से किसने संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन दैट इज यूनेस्को, यूनेस्को की फुल फॉर्म जरूर पूछी जाती है, इसका हेडक्वार्टर पूछा जाता है, अच्छे से पढ़िए, को आधिकारिक रूप से छोड़ दिया है। तो यूनेस्को को रिसेंटली दो कंट्रीज़ ने छोड़ा था इकट्ठे, तो पहली थी यूनाइटेड स्टेट्स अमेरिका और दूसरी इसराइल। तो सही आंसर है दोस्तों बोथ ए एंड बी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने घोषणा की कि वह कई मौजूदा विभागों को मिलाकर एक आध्यात्मिक विभाग बनाने जा रही है? तो इसको अभी अभी हमने डिस्कस किया, कौन सा है ये? Madhya Pradesh. B is right answer. अब दोस्तों हम 10 क्वेश्चंस स्टैटिक जीके के डिस्कस करेंगे जो कि किसी भी एग्जाम के नज़रिए से काफ़ी महत्वपूर्ण है। बीमा नियामक और विकास प्राधिकरण आईआरडीए किस प्रकार का निकाय है? तो ये दोस्तों स्टेट्यूटरी बॉडी है, यानी कि बी इज राइट आंसर. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, ऊपर से नीचे तक भारतीय ध्वज के तिरंगे का क्रम निम्नलिखित में से किस क्रम में है? तो सबसे पहले दोस्तों केसरी रंग है, फिर उसके बाद सफ़ेद रंग है, उसके बाद 24 तीलियां हैं और भील है अशोका, उसके बाद जो हरा रंग है सबसे नीचे। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्त रेखा यानी कि लाइन ऑफ ब्लड किसके द्वारा लिखी गई पुस्तक है? तो यह पुस्तक किसने लिखी है? बाई राज खन्ना ने। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से क्या मतदाता की पहचान का मुख्य दस्तावेज होगा? तो सही आंसर है दोस्तों इलेक्टोरल फोटो आइडेंटिटी कार्ड्स यानी कि इपिक। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, हम्पी रथ का मूल मंत्र किस मुद्रा के नोटों के पीछे मुद्रित होता है? तो किस नोट के ऊपर देखने को मिलता है? पचास रुपए के नोट। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, कब भारत सरकार नारी शक्ति पुरस्कार पेश करके महिलाओं के लिए सर्वोच्च नागरिक सम्मान प्रदान करती है? तो भारत सरकार ऐसा करती है आठ मार्च को हर साल इंटरनेशनल वुमेन्स डे के अवसर पर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? काफ़ी सिंपल सा आंसर है दोस्तों, इक्कीस जून। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, बोस संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये है दोस्तों कहाँ पे? कोलकाता में। उन्नीस सौ सत्रह में इसे स्थापित किया गया था। विश्व पर्यटन दिवस निम्नलिखित में से किस दिन मनाया जाता है? तो सही आंसर है दोस्तों इस क्वेश्चन का, ये मनाया जाता है सत्ताईस सितंबर को। उन्नीस सौ अस्सी में इसकी शुरुआत की गई थी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक की पहली महिला हैं? तो ये महिला है दोस्तों अरुंधति भट्टाचार्य, यानी कि C is right answer. Geography के अब हम दस क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। ब्राज़ील के पूर्व की पूर्ववर्ती निरंतरता को कहा जाता है, तो इसे क्या कहा जाता है दोस्तों? सही आंसर है दक्षिण अटलांटिक बहाव। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, बर्फ ग्लेशियरों का पिघलना एक आम घटना है जो एक समुद्री जल स्तर में वृद्धि से जुड़ा हुआ है। ग्लेशियर मुख्य रूप से मौजूद हैं, तो कहाँ पे हैं ये मुख्य रूप से? यह है दोस्तों अंटार्कटिका में। तो सबसे ज़्यादा ग्लेशियर कहाँ पे पाए जाते हैं? अंटार्कटिका में। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, किस पहाड़ी स्टेशन को सतपुरा की रानी कहा जाता है? तो ये कौन से पहाड़ी स्टेशन है? सही आंसर है दोस्तों पंचमढ़ी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, मथुरा और वाराणसी के माध्यम से कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग दिल्ली और कोलकाता को जोड़ता है? तो नेशनल हाईवेज जरूर पूछे जाते हैं। तो ये नेशनल हाईवे है दोस्तों, नेशनल हाईवे टू।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, वह देश जहाँ ड्रिप सिंचाई का अधिक कुशलतापूर्वक उपयोग किया जाता है, तो ये कहाँ पे किया जाता है? ये किया जाता है दोस्तों इजराइल में। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, ज़मीन की एक संकीर्ण पट्टी जो दो बड़े भूमि द्रव्यमानों को जोड़ती है उसे बुलाया जाता है, उसे कहा जाता है दोस्तों संयोग भूमि यानी कि इस्थमस लैंड। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, बड़े पैमाने पर मानचित्र जो प्राकृतिक और मानव निर्मित दोनों का प्रतिनिधित्व करते हैं, तो ये हैं दोस्तों स्थलाकृतिक मानचित्र यानी कि टोपोग्राफिक मैप्स। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, एक जगह पर चुंबकीय मेरिडियन और भौगोलिक मेरिडियन के बीच कोण है, तो ये कोण दोस्तों कहलाता है झुकाव यानी कि डिक्लिनेशन। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, एक सिंचाई परियोजना को एक प्रमुख परियोजना के रूप में वर्गीकृत किया गया है यदि इसमें खेती योग्य कमांड क्षेत्र शामिल हो, तो कितने? सही आंसर है दस हजार हेक्टेयर से ऊपर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में कौन सी नदी एक रिफ्ट घाटी में बहती है? तो यह है दोस्तों नर्मदा नदी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, English की शुरुआत होती है, दस क्वेश्चंस होंगे जनरल English के। यहाँ पे दोस्तों जो ब्रैकेट में शब्द दिए गए हैं जैसे हैव रिटायर्ड, तो इसको हमें इम्प्रूव करना है। तो हैव रिट्रेटेड को हम कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं? तो सही आंसर है दोस्तों है, यानी कि कैसे हम इसको इम्प्रूव करेंगे, यहाँ पे हैव को रिमूव करना पड़ेगा, बाकी ये सही है बिल्कुल। उसके बाद next question, I heard a loud sound as if the bridge had collapsed, तो इसको कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं हम? इसमें दोस्तों कोई भी इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत नहीं है, यानी कि नो इम्प्रूवमेंट। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, हमें स्पीच यहाँ पे चेंज करनी है। Oh what a beautiful lake that is said she, तो इसको हम कैसे चेंज करेंगे दोस्तों? सी एक्सक्लेम्ड जॉयफुली, यहाँ पे ये दो शब्द हम इस्तेमाल करेंगे। अगर हम किसी भी चीज़ में एंजॉय कर रहे हैं तो इन दोनों शब्दों को इस्तेमाल करते हैं। That was a very beautiful lake. उसके बाद next question, X marks the spot, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है दोस्तों दी एग्जैक्ट लोकेशन। उसके बाद next question, to use for the first time, इसके लिए हम क्रिस्टन का इस्तेमाल करते हैं शब्द का। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे दोस्तों सिंक्रोनिसिटी का सिनोनिम फाइंड आउट करना है, तो सही आंसर है कंफॉर्मिटी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन रीअरेंज करना है हमें, तो पहला इनमें सेंटेंस जो है दी एटमॉस्फेयर, इसके आगे कौन सा आएगा? इसके आगे आएगा दोस्तों is against them but there appears. उसके बाद क्या आएगा? उसके बाद आएगा टू बी फाइट लेफ्ट, और सबसे लास्ट में आएगा इन their administration. उसके बाद next question active passive voice change करनी है हमें, तो इसमें सेंटेंस दिया गया है the weather disrupted the final match. कैसे चेंज करेंगे? The final match was disrupted by the weather, C is right answer. उसके बाद नेक्स्ट है करेक्ट स्पेलिंग हमें यहाँ पे फाइंड आउट करनी है, तो होमिलीज बिल्कुल ऐसे ही लिखा जाता है। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन है English का, to expel large quantities of something rapidly and forcibly, तो इसके लिए हम क्या इस्तेमाल करेंगे दोस्तों? इसके लिए हम टू स्प्यू का इस्तेमाल करेंगे। सी इज़ राइट आंसर। अब हिंदी के हम 10 क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, लास्ट सेक्शन है इस वीडियो का। पर्यावरण का सही संधि विच्छेद है, तो इसका सही संधि विच्छेद होता है दोस्तों परिजमा आवरण। अनुनासिक का संबंध होता है, अनुनासिक का संबंध होता है दोस्तों बेसिकली नाक और मुंह दोनों से। उसके बाद अनुनासिक व्यंजन कौन से होते हैं? तो वर्ग के पंचमाक्षर इन्हें कहा जाता है अनुनासिक। हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या कितनी है? 11। व्यंजन कितने हैं? 33। वर्णमाला में कितने हैं? 44। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, जो पहले कभी ना हुआ हो उसे हम क्या कहते हैं? अभूतपूर्व। जो कहा ना जा सके उसके लिए हम एक शब्द इस्तेमाल करते हैं अकथनीय। समय की दृष्टि से अनुकूल, तो उसके लिए हम क्या शब्द इस्तेमाल करते हैं? समयानुकूल। जो सब कुछ जानता हो सर्वज्ञ, जिसकी गर्दन सुंदर हो उसे सुग्रीव कहा जाता है। पुरुष एवं स्त्री का जोड़ा उसे दंपति कहा जाता है। दोस्तों अब आपको कमेंट करके बताना है वीडियो कैसा लगा। काफ़ी टफ वीडियो था, 170 क्वेश्चंस एक वीडियो में डिस्कस करना बहुत ही मुश्किल काम है, लेकिन आप सभी के लिए मेहनत कर रहा हूँ, तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना। और इस वीडियो की पीडीएफ फाइल आपको मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मिलेगी, मुझे मैसेज कर देना। और नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक से रिलेटेड चाहिए ज़रूर कमेंट करना। तो फिलहाल दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।